यहाँ पे audio bank ultimate audio force, जो भी इंफॉर्मेशन इस पे दी गई है वो जेन्युइन है। कहीं ना कहीं आपको सेटिस्फैक्शन मिलती है बेहतर साउंड की। कॉम्पैक्ट साइज है ये, इसीलिए इसको Digital Amplifier बोलते हैं। वेलकम बैक दोस्तों, car music hub में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइज आज का प्रोडक्ट है कार एंड्रॉयड के ऑडियो सॉल्यूशन पे। मींस अगर आपने एक एंड्रॉयड स्टीरियो लगाया है तो आप कैसे उसके साउंड को बूस्ट करेंगे। आज का जो प्रोडक्ट है वो है PSP, problem solving product. Audio bank आज हम लेके आए हैं आपके लिए। इसकी अनबॉक्सिंग, टेस्टिंग, इंस्टॉलेशन सब आज के वीडियो में हम दिखाएंगे। कहीं ना कहीं इस ऑडियो बैंक का जो काम है वो है साउंड को बूस्ट करना। जब एंड्रॉयड स्टीरियो इंस्टॉल करते हैं तो कहीं ना कहीं साउंड आउटपुट कम हो जाता है OEM stereo के कंपैरिजन में। तो आज जो हमारे पास ऑडियो बैंक है उससे हम sound boost करेंगे। एक टाटा पंच में बेसिक सिस्टम लगा हुआ है उसका, जिससे कि आपको पता चले कि अगर आपकी गाड़ी में OEM स्पीकर्स हैं और आपने एंड्रॉयड लगाया है तो आपके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है कि आप इसको इंस्टॉल करके अपनी कार में साउंड को बूस्ट कर सकते हैं। इवन जो क्लियर क्रिस्टल साउंड रहता है वो ले सकते हैं। कहीं ना कहीं ये एक बेस्ट प्रोडक्ट है अगर आप एंड्रॉयड स्टीरियो लगा रहे हैं तो साउंड upgrade करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं इस प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग, टेस्टिंग एंड रिव्यू। सो अभी अपने पास दो मॉडल हैं, एक है 4 चैनल Digital Amplifier, एक है 6 चैनल Digital Amplifier. देखो 6 चैनल को आप यूज़ कर सकते हैं जो मिड रेंज स्पीकर होते हैं, जो कि आप डैशबोर्ड पे लगाते हैं या फिर जो साइड पिलर में लगाते हैं उसके लिए। और ये बेसिक जो चार स्पीकर लग के आते हैं कंपनी से, उनमें आप 4 चैनल यूज़ कर सकते हैं। नो डाउट इसके साथ आप ओवल स्पीकर भी कनेक्ट कर सकते हैं अगर आप पीछे स्पीकर लगा रहे हैं तो, या फिर आपका जो OEM सेटअप है, 4 स्पीकर जो दरवाजों में लगे होते हैं उन पे भी आप इसको लगा के एक अच्छा साउंड निकाल सकते हैं, बिकॉज ये साउंड बूस्टर होता है। ये एक Digital Amplifier है और इसको इंस्टॉल करने में भी मात्र 5 मिनट लगते हैं। मैं आपको अभी प्रॉपर इसका इंस्टॉलेशन भी दिखाऊंगा। अगर बात करें एंड्रॉयड स्टीरियो की तो टाटा पंच बेस मॉडल के अंदर हूँ मैं अभी, जिसमें बिल्कुल बेसिक वाले स्पीकर लगे हैं और ये स्टीरियो भी आपका TS9 है, तो ऑडियो आउटपुट ठीक होता है, बट कहीं ना कहीं OEM वाला जो फील होता है वो नहीं आता। तो जो ये Digital Amplifier है ये एंड्रॉयड स्टीरियो के साथ just plug and play wiring के साथ इंस्टॉल हो जाता है, तो इजीली कहीं भी आप इसको इंस्टॉल करवा सकते हैं। Even near car accessory shop पे जाएंगे तो आपको ये आसानी से मिल भी जाएगा। इसके प्राइस की बात करेंगे वीडियो के लास्ट में। अभी इसकी परफॉर्मेंस की बात करते हैं, इंस्टॉलेशन की बात करते हैं और इसका जो अनबॉक्सिंग है वो भी कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पे audio bank ultimate audio force लिखा हुआ है और ये है Android audio 4 channel digital amplifier. Specifications की बात करें तो यहाँ पे 4 channel digital amplifier for Android player mention है, 4 channel high level input and 4 channel high level output for Android player adapter. यहाँ पे 2 channel RCA line output for powered subwoofer.
यहाँ पे आपको 35 वाट्स Rms proper जो टेक्निकल इन्फॉर्मेशन है आप एक बार वीडियो पॉज करके रीड कर सकते हैं। जो भी इन्फॉर्मेशन इस पे दी गई है वो जेन्युइन है। मार्केट में जो Digital Amplifier मिल रहे हैं उनमें कहीं ना कहीं आपको फेक इन्फॉर्मेशन दी जाती है। इस कंपनी का दावा है कि ये प्रॉपर जो इन्फॉर्मेशन दे रही है उसके हिसाब से परफॉर्मेंस भी दे रही है। तो अभी इसका इंस्टॉलेशन वीडियो देख के जाना, ऑडियो आउटपुट भी सुनना, क्या आपको फील हुआ, क्या फ़र्क दिखा एंड्रॉयड स्टीरियो और स्पीकर के सेटअप में, या अगर आप OEM टाइप स्पीकर्स पे एंड्रॉयड लगा रहे हैं तो क्या आपको ये लगाना चाहिए या नहीं। तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा जिससे कि आपको पता चले कि हाँ भाई क्या है इसका ऑडियो आउटपुट। तो अभी इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं ये Swastik Audiolines Pvt Ltd की तरफ से है। तो जो लोग शॉपकीपर्स हैं वो भी इसको खरीद के बेच सकते हैं, क्योंकि कस्टमर को कहीं ना कहीं एक ऑडियो आउटपुट की ज़रूरत होती है एंड्रॉयड स्टीरियो में, जो कि प्रॉपर एंड्रॉयड स्टीरियो में नहीं मिलती है। बाकी पैकिंग की बात करें, काफ़ी अच्छी पैकिंग है। यहाँ पे एक वारंटी कार्ड आपको देखने को मिल जाता है। प्रोडक्ट की बात करें तो यहाँ पे एक वायरिंग मिलती है जो कि जस्ट प्लग एंड प्ले होती है। तो ये है केबल। तो यहाँ पे आपको audio bank ultimate audio force की तरफ से एक यूजर्स मैनुअल बुक भी मिल जाती है छोटी सी, जिसमें आपको प्रॉपर इंस्टॉलेशन के बारे में बताया गया है और जो टेक्निकल इन्फॉर्मेशन है वो भी यहाँ पे आप रीड कर पाएंगे। तो ये है आपकी फाइनल डिवाइस, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑडियो आउटपुट के लिए भी दिया गया है और आरसी आउटपुट भी दिया गया है। बाकी ये काफ़ी स्मॉल साइज़ होता है। Digital Amplifier इसको इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये स्मॉल होता है। बाकी ये एंड्रॉयड के जस्ट पीछे आप रख सकते हैं, जो एंड्रॉयड स्टूडियो जहाँ पे इंस्टॉल होता है, तो आसानी से ये इंस्टॉल हो जाएगा। बाकी आप देख सकते हैं, मैं आपको पास से दिखाता हूँ। सो लुक वाइज काफ़ी बेहतरीन भी लग रहा है। ये देखिए काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ है ये, इसीलिए इसको Digital Amplifier बोलते हैं। सो, अभी हमने एंड्रॉयड स्टूडियो के साथ जो कोएक्सियल स्पीकर लगा रखे हैं उसका साउंड आउटपुट टेस्ट किया है। सो, अभी हम Digital Amplifier को इंस्टॉल करेंगे एंड्रॉयड स्टीरियो में। तो हमें जस्ट एंड्रॉयड को रिमूव करना है। और देखो यहाँ पे जो वायरिंग है, जो पावर सप्लाई वाली वायरिंग है, जहाँ पे स्पीकर्स भी कनेक्ट हैं इसके अंदर, वो वायर आपको निकालना है। और ये वाला जो वायर है आपके स्टीरियो में कनेक्ट होगा। तो कहाँ पे कनेक्ट होगा वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, ये है आपका Digital Amplifier. ये देखिए यहाँ पे बिग स्क्रीन जहाँ पे लिखा है वहाँ पे आपको एक साइड से इस तरीके से कनेक्ट करना है। ये देखो बिग स्क्रीन में कनेक्ट हो गया। अब जो वन साइड है, ये वाला, ये वाला जो साइड है वो एंड्रॉयड में लगेगा और जो एंड्रॉयड में लगा हुआ है कपलर वो आपका इसमें लग जाएगा। सो अभी हमने इसका फ्रेम रिमूव किया।
ये वाला कपलर आपने हटाया एंड्रॉयड से, इसमें एक तरफ से ये लगा दिया आपने, दोनों सेम ही होते हैं। तो यहाँ पे जो बिग स्क्रीन जहाँ पे लिखा होता है ये ये इसमें लगाना है। फिर इसका जो कनेक्शन है वो आपको यहाँ पे देना है। जस्ट प्लग एंड प्ले है, कोई वायरिंग कट नहीं करनी। ये आपका DigitalAmplifier कनेक्ट हो चुका है। ये वाला जो एंड्रॉयड में लगा था पहले वो हमें यहाँ पे लगाना है, जिससे कि ये जो कनेक्शन है वो प्रॉपर आपका हो जाएगा। तो ये आपका जो है प्रॉपर फिट हो गया है। ये देखो, अभी ऑडियो आउटपुट सुनते हैं क्या कुछ ऑडियो आउटपुट आ रहा है। सो, अभी हमने यहाँ पे एक नॉन कॉपीराइट म्यूज़िक यूज़ किया है। तो एक बार मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे क्या सेटिंग्स करनी है। ये देखो। सो गाइज, आपने देखा प्रॉपर 4 channel digital amplifier का इंस्टॉलेशन। कहीं ना कहीं आपको सेटिस्फैक्शन मिलती है बेहतर साउंड की। अगर हम बात करें इंस्टॉलेशन की तो just plug and play wiring के साथ ये इंस्टॉल हो जाता है। अब 6 चैनल की बात करें तो 6 चैनल का भी इंस्टॉलेशन दिखाऊंगा, लेकिन उसके लिए आपको 100 कमेंट तक करने होंगे। मींस अगर इस वीडियो में 100 कमेंट आते हैं, इसका जो साउंड आउटपुट है वो लोगों को अच्छा लगता है, तो हम नेक्स्ट प्रोडक्ट का भी इंस्टॉलेशन करेंगे अनदर कार के अंदर। बाकी अगर आप एक बजट फ्रेंडली DigitalAmplifier ढूंढ रहे हैं तो ये ऑडियो बैंक आप खरीद सकते हैं। सो गाइज, अब बात करें अगर प्राइस की तो इसका प्राइस है सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़। लेकिन आप हमारा वीडियो किसी भी लोकल कार एक्सेसरीज शॉपकीपर को दिखाएंगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा टेन टू फिफ्टीन परसेंट। बाकी अगर बात करें इस प्रोडक्ट की क्वालिटी की, नो डाउट काफ़ी अमेजिंग क्वालिटी है। अगर आप OEM स्पीकर्स के साथ लगाते हैं तो आपको एक बेहतरीन साउंड मिल जाएगा। So thank you very much for watching my video. मिलते हैं अगले वीडियो में, क्योंकि ये है Car Music Hub, यहाँ मिलेगा सब।